दोस्तों स्वागत है आपके अपने YouTube channel Technical Ravi में। तो आज हम फिर आपके लिए एक नया इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आए हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप वर्ष 2024 के लिए Pass Declaration kaise सबमिट करना है और कैसे सबमिट हम कर सकते हैं। तो आज का वीडियो इसी बेस पे है। तो चलिए आज का वीडियो दोस्तों लॉगिन प्रक्रिया आप सबको पता ही होगा, लेकिन आपको लॉगिन करने से पहले आपको एक बात ध्यान रखनी है।
शुरू करते हैं।
या देखिए आपको राइट साइड टॉप में आपको थ्री डॉट दिख रही होंगी, उस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे देखिए आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा डेस्कटॉप साइट, इस पर आपको क्लिक करना है। तो, तो डेस्कटॉप साइट क्लिक करने के लिए मैं इसलिए इसलिए बोलता हूँ क्योंकि ये जो वेबसाइट है ये हमारे मोबाइल में सेम कंप्यूटर की तरह खुल जाती है, हम इसमें सब कुछ आराम से एक्सेस कर पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ मैं फटाफट यूजर नेम, पासवर्ड और कैप्चा डाल के इसको लॉगिन कर लेता हूँ। तो लॉगिन करने के बाद में आपके सामने कुछ इस टाइप का पेज ओपन हो जाएगा, जैसे आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे। तो यहाँ पे देखिए लेफ्ट साइड में टॉप में आपको एक एरो का निशान दिख रहा है, उस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे लेफ्ट साइड में देखिए आपको एक पास का ऑप्शन दिख रहा है, उस पर क्लिक करना है। और apply for e pass oblique e P T O का जो ऑप्शन दिख रहा है उस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों वीडियो आगे शुरू करने से पहले मैं हर बार आपको एक बात बोलना चाहूँगा, यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं, पहली बार आए हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर दे ताकि जब नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल सके, आप वो वीडियो देख सके। दोस्तों आगे भी आपको चाहे एच हो, चाहे उम्मीद हो, चाहे रेलवे भर्ती से संबंधित हो, चाहे RESS App से संबंधित हो, चाहे एन पी से संबंधित हो, सभी अपडेट की वीडियो आपको टाइम टू टाइम इस चैनल पे मिलते रहेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल करके चलना है। यहाँ पे देखिए जब आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा सेलेक्ट टाइप ऑफ पास, आपको प्री सेलेक्ट पे क्लिक करना है और आपको प्रिविलेज पास पे क्लिक करना है। तो जब देख जैसे हमने प्रिविलेज पास पे क्लिक किया तो हमारे पास एक पॉपअप मैसेज आ गया है। इसमें लिखा हुआ है manual pass entry for the year of 2024 for privilege pass PTO has not yet been done. If you have not availed any manual pass for the current year, kindly submit a following declaration if correct, and after that passes can be applied for the current year 2024। तो दोस्तों यही वो पास के लिए Declartion है जिसकी मैं बात कर रहा था। आप चाहे पास का सेलेक्ट कर लो या पीटीओ का सेलेक्ट करोगे तो आपके पास ये एक जो Pass Declaration का आपके पास ऑप्शन आता है। ये इसमें दोस्तों ये होता है कि जैसे यदि आपने 2024 का मैनुअल पास नहीं लिया है, ठीक है, तो आपको ये Declartion सबमिट करनी है। तो देखिए इसमें लिखा हुआ है ये नीचे एक I hereby declare that I have neither availed any manual privilege pass PTO nor LTC and no passes were deducted for DAR for the year of 2024। तो दोस्तों इसमें ये आ रहा है कि भाई आपको ये डिक्लेयर करना है, Declartion देनी है कि मैंने 2024 मतलब करंट ईयर है उसका मैंने कोई भी मैनुअल पास नहीं लिया है, ना ही पीटीओ लिया है और ना ही मैंने एलटीसी ली है और ना ही मेरा जो पास है वो डीआर वगैरह में काटा गया है फॉर द ईयर 2024 मतलब 2024 का। तो यदि आपके ने कोई भी मैनुअली पास नहीं लिया है, चाहे आपने कोई भी अपने एलटीसी क्लेम नहीं किया है 2024 की, और आपका कोई भी डीआर वगैरह में आपका जो पास है वो डिडक्ट नहीं, नहीं हुआ है, ठीक है, तो आपको कंफर्म पे क्लिक करना है। यदि इस केस में आपको, आपका मान लो आपने मैनुअल पास लिया है या फिर मान लो आपने एलटीसी क्लेम किया है 2024 का, या फिर आपका डीआर वगैरह में 2024 का पास काटा गया है, तो आपको यहाँ पे नो पे क्लिक करना है। दोस्तों मेरा अभी को-, कोई भी इसमें वो नहीं है, नहीं मैंने कोई पास लिया है, नहीं मेरा कोई डीआर में कोई पास वगैरह बंद किया हुआ है और ना ही मेरा कोई एलटीसी क्लेम किया है। तो मैं कंफर्म पे क्लिक करता हूँ। ऐसे दोस्तों आपका जो केस है वो आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो मैं कंफर्म पे क्लिक करता हूँ यहाँ पे। तो जैसे दोस्तों मैंने कन्फर्म पे क्लिक किया तो सिस्टम में आपके 2024 के जो पास है वो यहाँ पे शो होने लग जाएंगे, ठीक है। जब तक आप उसको कंफर्म नहीं करेंगे तब तक आपको यहाँ पे 2024 के पास नहीं आएंगे, ठीक है। तो देखिए मैं दोबारा से प्रिविलेज पास पे क्लिक करता हूँ तो मेरे यहाँ पे 2024 का जो है पास यहाँ पे ऐड हो जाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो मेरे 2024 के हैं वो यहाँ पे क्रेडिट हो गए हैं पास और पीटीओ, ठीक है, पास हो गए हैं और पीटीओ तो पीटीओ दोनों आ गए हैं। तो ऐसे दोस्तों आपको जो है कि आप 2024 की जो पास Declartion है ऐसे आपको सबमिट करनी है, तभी आपके पास 2024 के क्रेडिट होंगे, तभी आप इनको ले पाओगे। जब तक आप नहीं करोगे आपके पास बार बार यही ऑप्शन आता रहेगा कि आप जो पास Declartion है उसको सबमिट कीजिए, ठीक है ना। तो दोस्तों मेरे ख्याल से आप वो जो Declartion आती है वो समझ गए होंगे। तो आज का वीडियो का दोस्तों पर्पज़ यही था कि हम कैसे पास Declartion सबमिट कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल से आपका, आपको समझ आ गया होगा। यदि फिर भी आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और दोस्तों मैं नो करके आपको नहीं दिखा पाया क्योंकि मैंने, मेरा जो है मैंने कोई भी पास पास अभी नहीं लिया है उस चीज़ को मैं, तो इसलिए मैंने उसको कंफर्म किया था। यदि आपको उस केस में कोई भी बात है तो आपको नो पे क्लिक करना है। तो नो पे क्लिक करोगे तो हो सकता है कि आपके पास अलग से कोई ऑप्शन आ जाए, भाई किस में आपका पास डिडक्ट हुआ है, इस टाइप से, ठीक है। तो <clears throat> ऐसा दोस्तों यदि कोई हो जिसका मान लो पास वास डीआर वगैरह में कुछ मान लो एक आध पास काट रखा हो, या फिर किसी ने 2024 की एलटीसी ले लिया हो, ठीक है, या फिर किसी ने मैनुअल पास लिया हो, तो वो ट्राई करके देख सकता है नो पे क्लिक करके क्या ऑप्शन आते हैं। यदि उनको कोई दिक्कत आती है तो वो हमें व्हाट्सएप पे मैसेज ना सॉरी कमेंट कर सकते हैं। और यदि अपने वो आईडी पासवर्ड जो शेयर कर सकते हैं तो हम उसका वो भी, उसका भी हम वीडियो बना सकते हैं, ठीक है। और <clears throat> नहीं तो दोस्तों उस पर क्या वीडियो नहीं बन पाएगा नो के केस में, है ना। तो यदि कोई किसी को ट्रस्ट हो तो शेयर कर सकता है, तो हम उसके ऊपर वीडियो भी बना सकते हैं और उसको बता भी सकते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो है जो है उसका जो बनाने का मतलब था वो आपको सब समझ आ गया होगा। तो ठीक है दोस्तों, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर। हाँ दोस्तों, खुश रहा करो।